ओके दोस्तों, नमस्कार। Chicago में आपका स्वागत है। और इस धूप से धोखा ना खाइएगा क्योंकि अभी तापमान हो रहा है मात्र दस डिग्री। और आज मैं आ, जा रहा हूँ यहाँ पे बहुत ही Chicago का सबसे फेमस जो tourist attraction है the bean, जो कि आपने काफ़ी बार देखा होगा। यहाँ पे Dhoom थ्री में आ, भी वो आ, गाने में दिखाया गया था। आ, और Dhoom थ्री की पूरी शूटिंग Chicago में ही हुई थी। तो काफ़ी सारी जगह हैं जहाँ पे आ, बीन के ही आसपास जहाँ पे उन्होंने आ, गाने की शूटिंग की थी Dhoom थ्री के एक, तो वो भी काफ़ी सारी जगह आज देखने को मिलेंगी। और उसके बाद फिर मैं जाऊंगा रिवर वॉक करने, और रिवर वॉक करते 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 यहाँ की सबसे ऊंची बिल्डिंग स्काई डेक, वहाँ से Chicago का एक आ, पूरा नाइट व्यू लेके और फिर रात को दोबारा घर पे। तो आज काफ़ी सारी चीज़ें करनी है और आ, चलते हैं अपने सफ़र पे। और दोस्तों एक्चुअली में आपको ये जान के बड़ी खुशी होगी कि the bean का जो डिज़ाइनर है वो एक्चुअली में एक ब्रिटिश Indian है, जिसने दो हज़ार छह में ये बीन डिज़ाइन किया था अनीश कपूर नाम से। और काफ़ी खुशी की बात है कि भाई अपने Indian बंदे ने इतना बड़ा एक अट्रैक्शन यहाँ पे डिज़ाइन किया। ओके, तो हम पहुँच चुके हैं मिलेनियल पार्क, जहाँ पे the bean monument है। और इसको the bean इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक बीन जैसा दिखता है, किडनी बीन जैसा। और uh, इसका ऑफिशियल नाम वैसे Cloud gate है, बट uh, लोग इसको the bean कहते हैं।
I think इस स्ट्रक्चर की एक बहुत ही ख़ास बात यह है कि इसको इसके जो स्टेनलेस स्टील के प्लेट्स है इसको इतना परफेक्ट इन लोगों ने वेल्ड किया है कि ये पूरा एक मिरर की तरह बिहेव करता है, क्योंकि अगर एक भी प्लेट ऊपर या नीचे हो थोड़ा सा भी तो उसका अपना एक रिफ्लेक्शन आएगा। यहाँ पे इसको इतना एक्यूरेट इन लोगों ने आ, सारे प्लेट्स को जॉइन किया कि ये पूरा एक मिरर की तरह बिहेव करता है। और ये है लूरी गार्डन, और यहाँ पे धूम थ्री में कटरीना और आमिर खान का एक सीन शूट हुआ था। गाने के टाइम पे यहाँ पे उन लोगों ने डांस किया था। वॉक रिवर वॉक तक जाते जाते एक बड़ी अच्छी कहानी मुझे याद आई Chicago रिवर से रिलेटेड। तो एटीन एटीज़ में बेसिकली जो Chicago के engineers थे उन्होंने जो रिवर का फ्लो था वो कम्प्लीटली रिवर्स कर दिया, तो उल्टी डायरेक्शन में बहा दी नदी। आ, तो आप ऐसा पूछोगे कि भाई ऐसा इन्होंने क्यों किया? आ, तो बेसिकली होता है था कि जो Chicago रिवर थी, आ, ये Chicago रिवर यहाँ से आ रही है और आ, ये आके पहले मिशिगन लेक में मिलती थी। Chicago के जितने भी आ, यहाँ का कचरा था और यहाँ का जितना भी सीवेज था वो Chicago रिवर में डंप किया जाता था और वो रिवर आके मिशिगन लेक में मिलती थी। अब Chicago का सारा जो पीने का पानी है वो मिशिगन लेक से आता था, तो आ, वो मिशिगन लेक जैसे जैसे गंदा होता गया वो पानी की क्वालिटी और ख़राब होती गई और उससे Chicago में कॉलेरा, डिसेंट्री जैसी महामारियाँ फैलने लगी। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आ, इन लोगों ने ऐसा किया कि इन्होंने कनाल डग करी आ, जो कि रिवर और लेक दोनों के लेवल से नीचे थी।
तो जैसे ही वो कनाल खुली तो जो रिवर का पानी जो लेक में जाता था पहले बह के, वो अब उल्टी डायरेक्शन में बहने लग गया और जाके दूसरी साइड में मिसिसिपी रिवर में जाके मिल गया, जो जाके गल्फ ऑफ मेक्सिको में मिल जाता है। तो इस तरीके से इन्होंने एक बहुत ही एक क्रिएटिव सा सोल्यूशन निकाला आ, कि भैया पूरी नदी की एक दिशा दिशा ही बदल दी, आ, आ, क्योंकि वो नदी गंदा कर रही थी लेक को। लेकिन बुरी बात यह है कि आ, वो अपने घर का कचरा उठा के दूसरे के कच, आ, घर के सामने डाल देना, इस तरह की बात हो गई थी कि you know lake में ना जाके वो दूसरी रिवर में जा रही थी। जैसा कि आप देख सकते हो कि वो कनाल के कारण अब जो रिवर का पानी है वो लेक में जाने के बजाय लेक से अपोजिट डायरेक्शन में बहता है। यार रात में रिवर वॉक करने पे ये जगह और भी खूबसूरत लगती है। और अभी हम जा रहे हैं विलिस टावर स्काई डेक की ओर, जो कि जो लाल सींगों के साथ जो बिल्डिंग दिख रही है उस बिल्डिंग की तरफ, जो कि Chicago की सबसे ऊंची बिल्डिंग है। और उस बिल्डिंग के ऊपर से हम देखेंगे Chicago का नाइट व्यू। ओके भाई, तो आज का कार्यक्रम यहीं पे समाप्त होता है और अभी मैं जा रहा हूँ घर इसके बाद। और उम्मीद है कि आपको मज़ा आया होगा। तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना, आ, क्योंकि इस Vlog को बनाने में बहुत लगती है मेहनत, आ, लेकिन आता भी है मज़ा। <laughs> तो चलो मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए सायोनारा।